दुष्प्रचार पर आमादा पाकिस्तान, भारत ने UNGA में दिया करारा जवाब। रुचिका कंबोज ने पाक के इस बयान पर सुनाई खरी खरी। पहले राजधानी इस्लामाबाद में पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय की प्रवक्ता ने और उसके कुछ ही घंटे बाद संयुक्त राष्ट्र महासभा UNGA में पाकिस्तान के राजदूत ने अपने देश में कुछ संदिग्ध चरित्र वाले लोगों की संदेहास्पद मौत के मामले को उठाते हुए भारत के खिलाफ दुष्प्रचार करने की कोशिश की है। भारत ने UNGA में इसका करारा जवाब दिया है। भारत ने पाकिस्तान को सुनाई खरी खरी। भारत ने पाकिस्तान का नाम लिए बगैर उसे पूरे चरित्र को संदेहास्पद करार दिया है और आतंकवाद के मुद्दे पर भी उसे घेरा है। UNGA में भारत के प्रतिनिधि रुचिका कंबोज ने पाकिस्तान के राजदूत मुनीर अकरम की तरफ से दिए गए बयान को विध्वंसक और हानिकारक करार करते हुए कहा कि वहां अल्पसंख्यकों की स्थिति को भी उठाया, जबकि भारत में धार्मिक सद्भाव के माहौल को भी बखूबी सामने रखा। भारत लोगों को देता है आश्रय। कंबोज ने कहा कि भारत ऐतिहासिक तौर पर दूसरी जगहों पर धार्मिक तौर पर प्रताड़ित किए गए लोगों को आश्रय देने का काम करता रहा है। पाकिस्तान के राजदूत अकरम की तरफ से सोमवार को UNGA में दिया गया भाषण पूरी तरह से भारत विरोधी भावनाओं से भरा हुआ था। उन्होंने एक सांस में कश्मीर से लेकर ज्ञानवापी मस्जिद और अयोध्या में राम मंदिर निर्माण व नागरिकता कानून का मुद्दा उठाया और इसके जरिए भारत में धार्मिक असहिष्णुता की स्थिति को उठाया। घर में घुसकर मारता है कंबोज। उन्होंने पीएम नरेंद्र मोदी के उस भाषण को भी उद्धृत किया जिसमें उन्होंने कहा था कि ये नया भारत है जो घर में घुसकर मारता है। इसके पहले पाकिस्तान विदेश मंत्रालय की प्रवक्ता मुमताज जाहरा बलोच ने यह आरोप लगाया था कि पाकिस्तान में पाकिस्तानी नागरिकों की हत्या कराने में भारत का हाथ है। हाल के दिनों में पाकिस्तान की तरफ से ये मुद्दा कई बार अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर उठाने की कोशिश की गई। UNGA में शांति की संस्कृति पर जारी इस बहस में हिस्सा लेते हुए भारतीय राजदूत कंबोज ने कहा कि इस चुनौतीपूर्ण समय में हम सभी शांति की संस्कृति को बढ़ावा देने की कोशिश कर रहे हैं। हम सभी रचनात्मक विमर्श पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं। ऐसे में हम इस समय एक प्रतिनिधि की तरफ से की गई टिप्पणियों को दरकिनार करते हैं जो न सिर्फ नियमों के खिलाफ है बल्कि अपनी विध्वंसात्मक व हानिकारक प्रवृत्ति की वजह से हमें भटकाता है। उन्होंने कहा कि हम सभी प्रतिनिधियों को आदर व कूटनीति के मूल सिद्धांतों के मुताबिक परिचर्चा को आगे बढ़ाने का आग्रह करते हैं, लेकिन इन मामलों में बहुत ही संदिग्ध रिकॉर्ड रखने वाले देशों से इस तरह की अपेक्षा करना मुश्किल है। जाहिर है कि भारत ने पाकिस्तान के राजदूत को जवाब तो दिया, लेकिन इसका सीधा तौर पर उनके देश का नाम नहीं लिया। इसके बाद भारतीय राजदूत ने आतंकवाद का समर्थन देने की पाकिस्तान की नीति की तरफ भी इशारा किया।